एक महीने तक आराम से चलने वाली रेसिपी आज मैं आपको सेव की बताने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको सेव की रेसिपी बताने वाली हूँ। चटपटे, तीखे, मसालेदार apple की ये रेसिपी जो काफ़ी आपको पसंद आएगी और बनाना बनाना तो इसको मिनटों का काम है, जो आप बहुत ही जल्दी बना के इसे आप खा सकते हैं और इसे आप पूड़ी पराठे के साथ तो ये कमाल की लगती है। आप चाहे तो इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं और ब्रेड के साथ तो इसका ज़बरदस्त का कॉम्बिनेशन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस टेस्टी रेसिपी को बनाने के लिए। मैंने यूज़ किया है दो apple. दो apple को आपको क्या करना है, तुरंत काट के तुरंत पानी में डाल देने हैं, इससे आपके सेव काले नहीं पड़ेंगे। और थोड़ी सी ले लेने हैं आपको तेल, और तेल अच्छी तरह से गर्म होने के बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा, और जीरा गर्म होने के बाद आपको डालना है थोड़े से सौंफ, और उसके बाद थोड़ा सा मैंने लिया है कलौंजी। और कलौंजी अच्छी तरह से तीनों को अच्छी तरह से चटकने देना है। उसके बाद जैसे ही चटक जाए ना, उसके बाद आपको सेव को छोटे छोटे टुकड़े करके मैंने रख दिए थे और डाल के तुरंत अच्छी तरह से भूनना है। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। और हाँ दोस्तों, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दो से ही तीन मिनट में ये क्या होगी, बहुत अच्छी तरह से गलने लगेगी। उसके बाद आपको ऐड करना है थोड़ा सा नमक। जी हाँ दोस्तों, सेव में नमक ये बिल्कुल ही अलग रेसिपी है, आप ज़रूर देखें। और सेव में नमक डालने के बाद ये और भी तेज़ी से गलने लगेगी। और इसे जैसे ही गलने लगे ना, उसमें आपको डाल देने हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मैंने बहुत थोड़ा सा लिया है, और मिर्ची पाउडर भी थोड़ा सा मैंने डाला है ताकि ये तीखा और चटपटा और बिल्कुल स्पाइसी बने। और थोड़ा सा मैंने डाला है जीरा पाउडर, और इसे अच्छी तरह से फिर से मैंने भूनने लगी हूँ। ये देखिए अच्छी तरह से जैसे जैसे भूनेंगे ये बहुत ही गलने लगेगी। और हाँ दोस्तों, अगर आप ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं और आपको सेव काले पड़ जाने का डर है तो आप पानी में थोड़े से नींबू का रस डाल दें, इससे क्या होंगे, सेव बिल्कुल ही नहीं काले पड़ेंगे। और अच्छी तरह से भूनने के बाद देखिए बिल्कुल सब्जी जैसी दिख रही है। तो इसमें आपको डाल देने हैं चीनी। चीनी आपको बिल्कुल स्वाद अनुसार लेना है, मैंने मीठा के अनुसार लिया है। अगर एक कटोरी आपके पास apple है तो आधा कटोरी से कम आपको चीनी लेना है। ये देखिए ये है परफेक्ट रेशियो। और अच्छी तरह से आपको बिना पानी डाले इसे अच्छी तरह से भूनना है। जैसे जैसे ये चीनी गलेगी सेव भी हमारी अच्छी तरह से इसमें पकते जाएंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसी में ये कैरेमलाइज होकर अच्छी तरह से पक जाएगी, चीनी भी गल जाएंगे और सेव भी। और उसके बाद मैंने डाला है किशमिश। जी हाँ दोस्तों, किशमिश डालने से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अगर आपके पास काजू है तो काजू भी डाल सकते हैं, बादाम है तो बादाम को भी छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाला जा सकता है। और अच्छी तरह से जैसे ही चीनी अच्छी तरह से गल जाए ना, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से हमारी तैयार हो रही है, तो इसे अच्छी तरह से आपको मैश करना है। अगर आपको पूरा मैश कर देंगे तो भी चलेगा, लेकिन मैं थोड़े थोड़े टुकड़े इसके सेव के इसमें मैं रखने वाली हूँ। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो पूरे अच्छी तरह से गला भी सकते हैं। और इसी तरह आपको भूनते हुए अच्छी तरह से तैयार कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से परफेक्ट गल चुकी है हमारी सेव। अब क्यों दोस्तों, कभी आपने सोची थी कि सेव की ऐसी भी रेसिपी बन सकती है, चटपटी, मसालेदार और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। और जो सेव ना खाने वाले भी ये सेव की तारीफ करते नहीं थकेंगे। आप इसे एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं और इसे रोटी के साथ, ब्रेड के साथ, चावल के साथ और ये खिचड़ी के साथ काफ़ी टेस्टी लगती है। तो एंजॉय कीजिए सेव की ये नई रेसिपी। और
चीनी अच्छे से गलने के बाद आपको डालना है नींबू का रस। मैंने आधा नींबू का रस डाला है। इससे क्या होगा, जो सेव की रेसिपी है वो काफ़ी टेस्टी हो जाएगी और एक महीने तक आप इसे अच्छे से स्टोर कर सकते हैं।
और तो ये देखिए तैयार हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनने वाली सेव की ये रेसिपी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें और मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।